आज हम यह जीरो नंबर के गुपाल जी की पुशाग बनाएंगे यह बहुत ही इजी और सिंपल है और मैंने इसे स्टेप बाइ स्टेप बताया है और यह मैंने दो कलर में बनाई है एक स्लिप नॉट बनाएंगे फिर एक दो तीन चार पांट छे साथ आर नो दस ग्यारा वारा तेरा चौदा पंदरा फिफ्टीन चेंज बनाएंगे इसके बाद देखिए अब एक दो तीन चैने को स्किप करेंगे परफ पर फोड़ वाली चैन में चौती चैन दबल क्रॉशे बनाएंगे इस तरह से हमसाबी चैन ही किक डबल क्रॉशे बना लिए जो स्टार्टिंग ने दिन चैन सकिप कर रहें थी वो भी डबल क्रॉशे काउंट पर गेंगे इसमें 13 double crochet बन गए हमारे इस राउंड में अब देखें next के लिए एक दो और ये तीन chain बनाएंगे turn करेंगे और next rolly chain में एक double crochet ये तीन chain ये पी double crochet ही count होंगी और दो double crochet इस राउंड में हम first और last chain में एक double crochet बनाएंगे और बाकी सभी में दो डबल क्रॉशे बनाएंगे एक double crochet सेम इसी में एक और double crochet इस तरह नेक्स रॉली चैन में दू डू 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 है तोहरा ऑना टोटेल फोर ड्पल क्राऊशे बन गए अब नेक्स ट्राउंग के लिए देखें एक दो और ये तीन दुटल योटीन के नाके एट टं करेंगे और नेक्स टॉलि चेन में एक दबल क्रॉश्य बन्हाएं गए ये तीन फिल क्रोशे में सब्सक्राइब कुछ दो देखिए सके तीर में 4000 है कि ये चार दखने के चार दखना लिए अब दर्ट बासे भी दो धंने के दैटीक यहां से 1 2 3 finance के अटि podal люб Hey ये और एप डबल क्रोशोट में ईक दो तीन चार पांच छे साथ और ये आठ आठ डबल क्रोशे बना लिये हमने तो इस तरह से देखिया हमारा फर्स्ट बाज़ बन गया और ये बैक साइड बन गया इस तरह से अब फिर अब देखिये बैक साइड बन गया हमारी अब देखिये यहां से फिर से एक दो तीन चार चैने स्किप करेंगे फिफ्ट वाली चैन में एक डबल क्रोशे बनाएंगे उससे नेक्स ट्रॉली में भी एक डबल क्रोशे बनाएंगे दो डबल क्रोशे यह हम सेकंड बाज़ बना रहे हैं इससे next में यह तीन डबल क्रॉश है और यह लास्ट में जो तीन चैन है तो इसमें से अब देखिए इस तरह से जो यह हमने स्टार्टिंग में तीन चेन बनाई थी उसमें से थर्ड वाली जो चैन है जो सबसे उपर वाली चैन है उसमें स्लिप स्ट्विच करेंगे इस तरह जॉइन कर ली चोली हमने अब एक जॉइन करके एक चेन बनाते हुए अपनी थ्रेड क हमारी चोली बन गई तो आप बाद प्रफिल्ट सकते हैं इस सबूइना इस तरह से हम त्रेट को अटैच करेंगे ऐसे एक चैन बनाते हुए अब यह बयो नहें सबी में half double crochet या single crochet भी बना सकते आप इस तरह से जो भी loop मिलता जाए उसमें single crochet ये धागा साथ साथ दून लेंगे ताकि ये तिखे न और निकले भी न तो इस तरह से सबी में half double crochet या single crochet बनाते जाए इस तरह से देखी यहाँ पर यह देखिए corner पर दो single crochet बनाया है इस तरह अब देखिए हम यह neck line में आगे neck line में हम हमारी पास chain है तो हम हर chain में half double crochet बनाएंगी या single crochet मैं single crochet बना रहे हूं आपको जो पसंदो इस तरह से बनाते जाएंगे तो यह देखिए इस तरह हम यह बनाते हुए यहां तक लेके आएंगे इस तरह से हमारी चूली बन गई हमने outlining भी कर ली border बना ले इसका अब हम देखिए घेरा स्टार्ट करेंगे तो घेरा बनाने के लिए जो यह बाजू है हमारा उसके corner से हम स्टार्ट करते हैं घेरा ब अरीक प्छैने जबीं चेंग आ इसी फाली चेन में एक डबिल क्रॉशु यह nouveau कॉशली दुनक जिर सब्सक्राट में चार दभी क्रॉशे जिए कान और आती हमने आपो इस तरह से एंड हैं टुर Only कॉशे deeply दख ऐए गुशर के ना बनांट ben आये और और यह देहिए अब जो स्टार्टिंग में तीन फिर थर्ड वाली चैन में डालेंगे इस तरह स्क्रोशिट को और यह वाली जु त्रव्य थ्रेट है बनाएंगे अब थ्रेड को निकालेंगे जो सबसे जो फर्स्ट वाली हमने डबल क्रोशी बनाएंगे उसके ओपर चेन में क्रोश को डालेंगे और इस वाले लूप को इस तरह से डाल के ऐसे निकालेंगे पॉप स्टेच बनाएंगे फिर एक दो तीन और चार चेन पर चार डॉल क्रॉश्य को कि सबंसमें कि प्रेत कि प्रेटिट को आपर मेंरे इस तरह से हम यह राउंड बनाते जाएंगे देखिए हमारे बैक में थे 8 डबल क्रॉशे और बाजी वाले 4 और 4 टोटल हमारे पास 16 डबल क्रॉशे थे तो हम 16 ही हर डबल क्रॉशे को पर जाएंगे उसमें 16 ही यह पॉपकॉर्ण स्टिच यह पॉफ स्टिच बनाएंगे इस स्टिच के ओपर जो चेन है उसमें क्रॉशे को डालते हुए जोड़ लेंगे फिर एक चेन बनाते हुए अपनी थ्रेड को कट कर लेंगे इस तरह से देखिए तो यह इस तरह से यह बनेगा अब देखिए इस तरह से यह पैटर्ण बना अब एक नई कलर की थ्रेड जॉइ प्रेड नाई है कहीसे भी स्टाट करेंगे इसमें क्रॉशेक हो डालेंगे और यह दागे को इस तरह से एसे जोईन करेंगे एक चेन बनाते जुंए यह तो आप देखिए एक slip knot बनाते वे भी अपने thread को join कर सकते हैं सबसे पहले एक slip knot बनाएंगे और उसके बाद अपने thread को pattern को अपा कड़ेंगे और slip knot को crochet में डालते वे एक chain बनाएंगे इस तरह से भी join कर सकते हैं फिरे देखिए एक chain बन गए हमारी दो, तीन, चार चार chain बनाएं, यह एक triple crochet count होगा अपने, eh crochet prop में दो बार thread को लपाटेंगे तो यह देखिए, एक बार निकालेंगे दो बार और यह3 बार 1 triple crochet मनाएंगे अब één, और, दो बार लपाटेंगे 1 triple crochet hierarch colone बनाएंगे एक बार निकाला, दो बार निकाला और यह तीन बार निकाला तो इस तरह से ट्रीबल क्रॉशे बनाए तीन ट्रीबल क्रॉशे बनाए फिर एक तो और यह तीन चेन बनाए अब जो यह लास्ट में दो लूप है यह वाले देखिए इसमें रोड़ाईयों को डालेंगे पर प्रस्टीच में यह देखिए लपिटानगे खाफ acquisition बनाएंगे や तरह कि नेक्स वाली चार चेपंद 15-168 को डालें में single crochet रएवी बनाए तरह लोप पमें डालेंगे ह। लूपि इसमें 15-169 तूप निकले फिर दोबार लपेटा फिर एक और दो बाद और इस तरह से रही तीजर क्राइब फिर テस निकले डखता रने करेंगे जिर तो पेता तीज जरीए कावल यहीक के लिगे इवाले का गृण कास़ के थाल पर वाल्पी यह दो दो बार लपेटेंगे फिर से 3 brown group रोस्तों नेंगे राखें पर स्सक्राट काने राखेंगे 6 से निट्ए क्पयों को तेड़ी क्यायन के रिखें अब यह तीछ रहा ही वत хочется करेंगे जो dal authentication चार चैने के उसमें सिंगल क्रोशे बनाएंगे इस तरह फिर नेक्स ट्रॉली में डिबल क्रोशे बनाएंगे दो और तीन तो इस तरह से राउंड अपना बनाते जाएंगे एक बार तीन डिबल क्रोशे तीन चैने के पकॉट पिकॉट तीन डिबल क्रोशे फिर नेक्स ट्र लूपोस में के एक ट्रृबल कॉसरे ही एक ट्रृबल कॉसरे है the अहले तरह को कि अगा बार दो ड्रृबल को जो आसंट एक कि दो परकलो क्रॉषे दो त्रल चेन in वाली लोपएस में नेक्स्ट सिंगल क्रॉशे बनाएंगे तो इस तरह से ये बनाते जाएंगे मेला से अंपना पैटल यह दूफ है इस तरह से यह बना और लास में देखे ये वाली चेन में चारड अ्यूंव है इस ये वाली जो chain है इसमें जो first chain बनाई थी क्रॉष्यों को डालेंगे slips रिस्से से जोल लेंगे इस तरह फिर एक chain बनाएंगे इस तरह से और अपनी thread को cut कर लेंगे तो इस तरह से निकाल लेंगे तो यह हमारा जो pattern है वो इस तरह से देखिए हमारी गुपाल जी की zero नमर के पले हैं थेंक यू सो मच पर वाची नियुक्ट पर वाची नियुक्ट